एक तरफ देश के प्रधानमंत्री का 11 दिन वाला प्रण है, अनुष्ठान है, अयोध्या में प्रभु श्री राम लला का भव्य सम्मान है, तो, तो दूसरी तरफ विपक्ष का सियासी व्यवधान है, क्योंकि शायद विपक्ष श्री राम के नाम पर बहुत परेशान है, तभी कांग्रेस की अगुवाई में तमाम विपक्षी दल प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का बॉयकॉट कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। जो राम सबरी के थे, जो राम केवट राज के थे, जो अहिल्या के तारणहार थे, उन्हें कांग्रेस पार्टी, बीजेपी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का बता रही है। और मुद्दा सिर्फ अयोध्या जी जाने से इंकार करने का नहीं है। प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, प्रेस रिलीज जारी की जा रही है, नेता अयोध्या में कार्यक्रम के खिलाफ बयान दे रहे हैं। ऐसा माहौल बनाया जा रहा है जैसे कांग्रेस ने कार्यक्रम का बॉयकॉट करके कोई बहुत ही महान कार्य कर दिखाया है इस देश में। लेकिन खुद कांग्रेस के कई बड़े नेता अपनी ही पार्टी को आईना दिखा रहे हैं। हिमाचल कांग्रेस के बड़े नेता और वहां की सरकार में मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने आला कमान की सोच से अलग हटकर यह खुला ऐलान कर दिया है कि मुझे न्योता मिला है और मैं अयोध्या जरूर जाऊंगा। लेकिन विक्रमादित्य सिंह अकेले नहीं है, आचार्य प्रमोद कृष्णम से लेकर राहुल गांधी के करीबी रहे और गुजरात कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अर्जुन मोढवाडिया तक अपनी पार्टी के फैसले पर सवाल उठा रहे हैं। कांग्रेस की राज्य इकाइयों में विरोध उतर आया है। राजस्थान के कई नेताओं ने इस्तीफा दे दिया है, कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दे दिया है। ram mandir के मुद्दे पर जन भावना के खिलाफ कांग्रेस पार्टी क्या जा रही है, आज इसी पर होगी जनता के बीच देश की सबसे प्रमाणिक बहस आर पार। आज की चर्चा इसी पर। राम का बुलावा विपक्ष ने ठुकराया, यानी प्रभु श्री राम ने बुलाया, विपक्ष ने ठुकराया।
सियावर रामचंद्र की।
अयोध्या के भव्य ram mandir में अब बस रामलला पधारने वाले हैं। इस बीच प्रधानमंत्री narendra modi ने विशेष पूजा की शुरुआत कर दी है।
रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम।
मैं आज से 11 दिन का विशेष अनुष्ठान आरंभ कर रहा हूं। इस पवित्र अवसर पर मैं परमात्मा के श्री चरणों में प्रार्थना करता हूं कि आप मुझे आशीर्वाद दें ताकि मन से, वचन से, कर्म से मेरी तरफ से कोई कमी ना रहे।
सीताराम जय सीताराम।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा के दिन गर्भगृह में मैं 140 करोड़ देशवासियों का प्रतिनिधि बनकर जाऊंगा।
प्राण प्रतिष्ठा की मंगल घड़ी गर्भगृह में उस पल क्या कुछ नहीं होगा। मेरे मन में, मेरे हृदय के हर स्पंदन में 140 करोड़ भारतीय मेरे साथ होंगे, हर राम भक्त मेरे साथ होगा।
क्या यह कार्यक्रम धार्मिक है? अगर यह कार्यक्रम धार्मिक है तो क्या विधि विधान से हो रहा है, धर्मशास्त्र से कुछ किया जा रहा है? चारों शंकराचार्य, चारों पीठ स्पष्ट रूप से कह चुके हैं कि एक अधूरे मंदिर की प्राण प्रतिष्ठापन नहीं की जा सकती।
दास मुदित हरि नाम सुमिर ले राम
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नासिक के कालाराम मंदिर पहुंचकर विशेष पूजा अर्चना भी की।
धार कर ले नारायण से प्यार।
इस बीच ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा पर विपक्ष घिरता नजर आ रहा है। कुछ दिन पहले तक जो लोग कह रहे थे कि न्योता मिला तो वो जरूर दर्शन के लिए जाएँगे, अब उन्होंने प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में जाने से साफ इनकार कर दिया है।
जो आस्था रखने वाले लोग हैं वो आज भी जा सकते हैं, कल भी जा सकते हैं, परसों भी जा सकते हैं।
मैं नहीं जानता हूँ, न मेरा कोई परिचय है, न मेरी उनसे कभी कोई मुलाकात हुई होगी। हमारे व्यवहार में यही माना जाता है, जो परिचय जिनका होता है वही एक दूसरे को व्यवहार देते हैं।
सवाल यह है कि ram mandir से दूरी क्या इन सियासी दलों की मजबूरी है? आज जनता के बीच इसी सवाल के साथ होगी जोरदार बहस।
तो किसी का परिचय नहीं है, कोई कह रहा है कि ये विधि विधान से कार्यक्रम नहीं हो रहा, तो कोई कह रहा है ये बीजेपी और आरएसएस का इवेंट है। लेकिन आज के तीन बड़े मुद्दे क्या है? आज की बहस के बड़े मुद्दे हैं, ram mandir को सियासी मुद्दा बनाने की कोशिश हो रही है किस तरफ से? ram mandir पर कांग्रेस एक बार फिर, फिर क्या फंस चुकी है, पॉलिटिकली ट्रैप हो चुकी है। प्राण, तीसरा बड़ा मुद्दा, प्राण प्रतिष्ठा की टाइमिंग पर सवाल उठाना क्या उचित है? आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे चर्चित चर्चा। और आप सबका अभिनंदन है। पहले तो जनता जनार्दन, आप सबको मेरी राम राम और नमस्कार। और मेरे साथ आज कौन कौन मेहमान है परिचय करा देता हूं। मेरे साथ जुड़ रहे हैं स्वामी दीपांकर, आध्यात्मिक गुरु हैं, जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए। संजीव झा है, आम आदमी पार्टी के विधायक हैं, प्रवक्ता हैं, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव है, राजनीतिक विश्लेषक हैं और लेफ्ट के नेता हैं, आपका अभिनंदन है। सत्य प्रकाश मिश्रा है, जनता दल यूनाइटेड के नेता, उनका अभिनंदन है, अभिनंदन है। और मेरे साथ है प्रेम शुक्ला, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, तो जोरदार तालियों से आपका अभिनंदन है।
तो प्रेम शुक्ला जी, आज की शुरुआत आपसे करते हैं।
जी जी।
पहला तो विधि विधान से पूजा नहीं हो रही, दूसरा ये बीजेपी और आरएसएस का इवेंट है, तीसरा आपका कॉपीराइट तो है नहीं राम पर, बताइए।
जी। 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 देखिए, पहला तो झूठ ये है कि विधि विधान से पूजा नहीं हो रही है। काशी के आदरणीय श्री गणेश शास्त्री द्राविड़ जी, जो सबसे बड़े मुहूर्त मार्तंड इस देश के हैं, उन्होंने अभिजीत मुहूर्त में, सर्वार्थ सिद्धि योग में, रवि पुष्य नक्षत्र में इस पूजा का मुहूर्त निकाला है, प्राण प्रतिष्ठा का मुहूर्त निकाला है। अब गणेश शास्त्री से बड़ा विद्वान जो है वो पवन खेड़ा तो नहीं है। दूसरा प्रश्न है कि ये जो है राजनीतिक कार्यक्रम हो गया। भाई, इस कार्यक्रम का निमंत्रण श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास ने दिया है। हर जो है मंदिर, हाँ, अब वो ना पहचानो तो किसी को नहीं जानते हैं, सिर्फ बाबर को पहचानते हो, औरंगजेब को पहचानते हैं, वो राम को भी पहचानते हैं, इसमें भी संदेह प्रकट कर सकते हैं वो, क्योंकि उनके पिताजी तो राम को ना पहचान कर बाबरवादियों को प्रसन्न करने के लिए निर्दोष कार सेवकों का, राम भक्तों का रक्त बहाकर उन्होंने सरयू के जल को लाल करने का कुकर्म किया था, हर कोई जानता है।
पर अखिलेश जी तो उन्हें जानते ही नहीं।
तो वो अभी यही कह रहे हैं कि हम आलोक कुमार जी को नहीं जानते हैं, वो प्रभु रामचंद्र को जानते हैं, इसमें ही संशय है। तो श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का कार्यक्रम है।
जी। जी।
अब तिरुमाला तिरु देवस्थानम में अगर कोई कार्यक्रम होगा तो निमंत्रक कौन होगा? श्री तिरुमाला का न्यास बोर्ड होगा। श्री सिद्धिविनायक मंदिर में होगा तो कौन होगा निमंत्रक? श्री सिद्धिविनायक ट्रस्ट बोर्ड होगा। श्री काशी विश्वेश्वर में कार्यक्रम होगा, कौन होगा निमंत्रक? श्री काशी विश्वेश्वर होगा। अब उसके ट्रस्टी को मान लीजिए अखिलेश जी नहीं पहचानते हैं, इसलिए वो काशी के कार्यक्रम में नहीं जाएंगे और कह देंगे मैं काशी विश्वेश्वर को नहीं पहचानता, तो ये उनका अपना। और एक देखिए, गोस्वामी तुलसीदास जी जो हैं, उन्होंने हनुमान चालीसा में पहले लिख दिया है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। तो अयोध्या में जब कोतवाल स्वयं हनुमान जी बैठे हैं तो भूत पिशाच कैसे निकट जाएंगे? ये प्रश्न तो है।
जी, वो कहते हैं भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। आप तो नास्तिक हैं, आपने पता नहीं सुना है कि नहीं सुना, क्योंकि आप खुद कह, कह चुके हैं।
जी जी
और मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि कई बार होता है कि कुल्हाड़ी पे पैर, कुल्हाड़ी गलती से पैर पे लग जाना, लेकिन कई बार होता है कि पैर ही लेके कुल्हाड़ी पे मार लेना।
जी जी जी।
क्या विपक्ष ने ठान लिया है कि उसी मोड में है वो?
देखिए, विपक्ष जो कर रहा है बिल्कुल सही कर रहा है और देश को सही दिशा दे रहा है। ये राम का बुलावा नहीं है, ये चंपत राय का बुलावा है। ये चंपत राय जी बुला रहे हैं, राम नहीं बुला रहे। राम तो निष्पक्ष है और राम सबके हैं, राम सबसे प्रेम करते हैं, सबको बुलाते हैं। चंपत राय बुला रहे हैं, शंकराचार्य नहीं, नहीं जा रहे हैं, चारों शंकराचार्य नहीं जा रहे हैं। प्रेम शुक्ला के हिसाब से वो किस कैटेगरी में आते हैं? क्या ये शंकराचार्य को भूत प्रेत पिशाच बोलेंगे?
बोलेंगे ये नहीं जा रहे हैं शंकराचार्य। शंकराचार्य क्यों नहीं जा रहे हैं? शंकराचार्य इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि शंकराचार्य जी के हिसाब से ऑनरेबल शंकराचार्य ने कहा है ये एक पॉलिटिकल इवेंट है, 2024 के चुनाव की तैयारी है, यह भाजपा का एक इवेंट है और प्राण प्रतिष्ठा जिस तरीके से होनी चाहिए वो हो ही नहीं रही।
आपने आपने चारों शंकराचार्य की बात करी, मैं दो शंकराचार्य की बात करता हूं जो कि श्रृंगेरी पीठ और शारदा पीठ और द्वारका शारदा पीठ के हैं।
जी। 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 जी।
उन शंक, दोनों शंकराचार्य की चिट्ठी बाकायदा मेरे पास है।
जी।
वो कहते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा के विरोध में झूठी खबर फैलाई जा रही है, हमारा कोई विरोध नहीं है और वो चिट्ठी की कॉपी मेरे पास है, आप कहे तो आप तक पहुंचा सकता हूं।
जी। जी। जी।
क्या आपको लगता नहीं है, क्या आपको लगता नहीं है कि शंकराचार्य का मुद्दा की आड़ लेकर आप अब मुहूर्त के भी एक्सपर्ट हो गए हैं?
मैं जी। जी देखिए, बड़ी क्लियर सी बात है, मैं थोड़ा समय लूंगा।
तीस सेकेंड।
निश्चलानंद जी जो ऑनरेबल शंकराचार्य हैं, उन्होंने कहा मंदिर अपूर्ण है, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ नहीं है अभी, गर्भगृह भी सेमी कंस्ट्रक्टेड है, लेकिन जल्दी है प्राण प्रतिष्ठा की, क्योंकि एक महीने के बाद आचार संहिता लग जाएगी, इलेक्शन कैनवसिंग में राम का मुद्दा यूज नहीं कर पाएंगे, प्राइम मिनिस्टर को और भाजपा को जल्दी है। दूसरी बात, दूसरे, हाँ
अच्छा, क्या आपको आपको लग रहा है, एक सेकंड, आपको लग रहा है कि 2024 में ये मुद्दा यूज करना चाहते हैं?
ये कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, इन तीन विधानसभा चुनावों के अंदर तो कोई राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा नहीं, पांच राज्यों के चुनावों के अंदर तो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा नहीं थी, किसी भी मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी कि नहीं हुई थी?
जी देखिए, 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 जी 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 नहीं थी, ठीक नहीं तो फिर आईएनडीआई इकट्ठा भी नहीं था, आज आईएनडीआई इकट्ठा है।
नहीं हुई थी ना, नहीं हुई थी ना, तब कोई जीत गए आप लोग चुनाव? नहीं जीते चुनाव, ठीक है, ओके ओके, आप नहीं नहीं, अब आप, अब आपने बोला, अब स्वामी दीपांकर, स्वामी दीपांकर, सब कुछ इलेक्शन के लिए हो रहा है, आप चुनावी विशेषज्ञ भी नहीं हैं, आप नेता भी नहीं हैं, लेकिन आप आध्यात्मिक गुरु हैं।
लेकिन नहीं, मैं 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 ठीक
मैं आपसे जानना चाहता हूं, ये सब कुछ चुनाव के लिए हो रहा है और ये बुलावा राम का नहीं है, चंपत राय का है।
देखिए, <clears throat> अपने विचार आप जितना मर्जी बोल सकते हैं, कह सकते हैं। चंपत राय जी भी कोई राजनीतिक व्यक्ति नहीं है, जितना मैं व्यक्तिगत उन्हें जानता हूं। और जब किसी को इनविटेशन जाता है तो वो ट्रस्ट का निजी मैटर होता है, ट्रस्ट किसे दे। पर सोचिए, मैं ट्रस्ट की उदारता मानता हूं, ट्रस्ट ने उन्हें भी दिया जिनके शासनकाल में कार सेवकों पर गोलियां चली और कार सेवकों ने और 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 कार सेवकों ने यह कहा मरते मरते कि शायद हमारा जन्म इसी वक्त के लिए हुआ था, हम राम के प्रति जन्मे थे, आज हम समर्पित हो गए। पहला। दूसरा, मुहूर्त की हम लोग चर्चा कर रहे हैं, मुहूर्त मनुष्य के लिए होता है, महादेव के लिए नहीं। ये अपने दिमाग में गांठ बांध लीजिए। और आप बात कर रहे हैं, आप बात कर रहे हैं रामनवमी पे होता तो अच्छा होता, यही ना कह रहे हैं, रामनवमी पर होता तो अच्छा होता। रामनवमी पर राम जन्मे हैं, ये राम की प्राण प्रतिष्ठा है। जन्म में और प्रतिष्ठा में अंतर मालूम है?
और नहीं मालूम है तो किस बात की आप शेखी बगाड़ रहे हैं?
तो जाकर के शंकराचार्य जी को समझाइए जिनका ये वक्तव्य है।
सुनिए, let me let me complete sir.
आप Shankaracharya ji को समझाइए ना, आप विपक्ष को क्यों बोल रहे हैं ये चीज?
क्यों द्वेलित, क्यों द्वेलित हो रहे हैं? आदरणीय, परम आदरणीय आदि गुरु शंकराचार्य भगवान जो कह रहे हैं उनकी व्यक्तिगत राय या उनका विचार सर आंखों पर। उन्होंने किसी एक व्यक्ति को कहा, सिंगल व्यक्ति को चुनकर किसी सन्यासी को फोन किया कि आप मत जाइए, दो की चिट्ठी आपने गिनवा दिया और दो की चिट्ठी आने दीजिए, उसके बाद ये तीसरा तर्क निकालेंगे। और तीसरी सुनिए, कितनी कितनी रामनवमी जा चुकी हैं आप जानते हैं? 500 रामनवमी जा चुकी हैं। तब प्राण प्रतिष्ठा की चर्चा थी कहीं? हम लोग मात्र एक बात कहना चाहते हैं, प्रतिष्ठा, प्राण प्रतिष्ठा।
ये कोई सामान्य मंदिर है, मैं सवाल पूछ रहा हूं, ये कोई सामान्य मंदिर का प्राण में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है?
यार मैं ये मैं ये कह रहा हूं, ये 100 करोड़ लोगों की आस्था की, चेतना की, भक्ति की, अभिप्राय की, भाव की, और ये कहूं कि 500 वर्ष के संघर्षों की, अदालत के निष्कर्षों की और करोड़ों परिवारों में उठे विमर्शों की प्राण प्रतिष्ठा कोई साधारण काम नहीं है भाई। ये
अरे तो दो महीने, दो महीने बाद कर लेते,
एक एक बात पूरी
जी जी जी, दस
दो महीने बाद कर लेते।
पूरी पूरी
सेकंड, दस सेकंड। अब एक आप आप अब नहीं, लगा, लगातार नहीं, मेरे को इसके बाद
नहीं नहीं, मंदिर बन जाता तब कर लेते ना, अभी तो मंदिर
आप
मुझे इसके
बना ही नहीं है।
आप कभी कभी अमीश भाई एक एक बात कह रहा हूं बड़े सह सम्मान, मैं बिल्कुल विवेक भाई के स्तर पर नहीं उतरना चाहता, बस मैं इतनी सी बात कहना चाहता हूं, क्या जितना हम लोगों को टोका जाता है, जितना सनातन को उन्मूलन की बात की जाती है, इस भगवा पर प्रश्न चिन्ह उठाया जाता है, भाई साहब यही प्रश्न चिन्ह उठाने की हैसियत, औकात आपकी किसी दूसरे पर है नहीं है, क्योंकि आपको पता है ये सहिष्णु धर्म है, हाथ जोड़कर सह लेगा, मगर यह बात आप तय कीजिए कि सामने वाला कब तक कह लेगा, और आप जब तक सुनेंगे जब तक कोई कहता है, वरना राम के बिना इस देश में क्या कोई रहता है?
बाद संजीव झा और मिश्रा जी के पास भी आना पड़ेगा। जी जी
कोई नहीं रहता।
जी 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 जी। एक लाइन बोली स्वामी जी ने, बोला कि राम के बिना इस देश में कोई रहता है। क्या आपको लगता है कि माना कि प्रधानमंत्री प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए जा रहे हैं, लेकिन अगर विपक्ष चला जाएगा तो क्या किसी का घट बढ़ जाएगा? क्या आपको लगता नहीं है कि न्योता तो सबको मिला, अगर चाहना है तो चले जाते, इसमें हर्ज क्या था? अब मेरा सवाल यह है, अब कई बार हमने देखा है कोई रोजे नहीं रखते लोग, लेकिन उसके बाद भी वो इफ्तारी कर लेते हैं।
पहली बात कि भगवान राम के दर्शन के लिए हम किसी बुलावे का इंतजार नहीं करेंगे।
बिल्कुल।
भगवान श्री राम के दर्शन के लिए दिल्ली से हम लगातार पिछले चार महीने से ट्रेन भर भर कर लोगों को भेज रहे हैं कि भगवान श्री राम के दर्शन करें। अरविंद केजरीवाल जी पहले भी जा चुके हैं, तो इसमें किसी का इनविटेशन का इंतजार तो हमने कोई इनवाइट करेगा तो जाएंगे और नहीं करेगा तो नहीं जाएंगे। मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ।
कांग्रेस ने मना कर दिया, इसलिए मैं बोल रहा हूं।
एक बात, दूसरी बात मुझे ये लगता है कि देखिए, जब हम प्रभु श्री राम की बात करते हैं तो हम उनके राम राज की परिकल्पना कर ले कि प्रभु श्री राम ने किस तरह की राम राज की परिकल्पना की थी, जहां किसी तरह का कोई द्वेष का भाव ना हो, किसी तरह का संकट किसी पे ना आए, कोई विप्र ना हो। तो मुझे लगता है सत्ता में जो लोग बैठे हैं उनकी जिम्मेदारी ये है कि प्रभु श्री राम ने जिस राम राज्य की परिकल्पना की थी उनके उस राम राज्य की परिकल्पना पर हम काम करें। लेकिन चौथी बात मुझे लगता है जो प्रेम शुक्ला जी कह गए और मुझे लगता है अनर्थ कर गए। इन्होंने कहा कि भूत पिशाच निकट नहीं आवे, आ, आ, हनुमान जब नाम सुनावे, महावीर जब नाम सुनावे।
महावीर जब नाम
मेरा एक बात बताइए, इन्होंने हालांकि बिल्कुल ठीक कहा कि आदि गुरु शंकराचार्य ने जिस मठ की स्थापना की थी और सनातन धर्म के प्रचार प्रसार की जिम्मेदारी भी शंकराचार्य जी के पास है, तो अगर मान लीजिए दो ही शंकराचार्य नहीं आ रहे हैं तो क्या वो भूत पिशाच है?
जी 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 जी।
क्या सनातन धर्म की महिमा को आप समझ रहे हैं? क्या कह रहे हैं आप?
एक एक प्रेम शुक्ला जवाब दें सत्य जी।
देखिए देखिए किस तरह से लोग जो हैं चीजों को भटकाते हैं। पहली बात जान लीजिए कि दो शंकराचार्यों का पत्र आपने पढ़कर सुनाया, कॉपी आपके पास श्री भारती तीर्थ शंकराचार्य जो हैं पूजनीय सदानंद जी महाराज का जो द्वारका पीठ के हैं, और भारती तीर्थ का श्रृंगेरी मठ के जो हैं, और शंकराचार्य स्वामी वासुदेवानंद सरस्वती जो हैं वो स्वयं राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास के ट्रस्टी हैं।
जी जी, कॉपी मेरे पास है भाई, मेरे पास कॉपी है, मैं दिखा भी सकता हूं। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। जी जी जी। जी।
तो तीन शंकराचार्य सीधे हो गए यहाँ।
जी।
तो तीन शंकराचार्यों के बारे में मैं कह रहा हूं, क्या ये नहीं कह रहा हूं? और मैं स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद के बारे में भी नहीं कह सकता है, वो भी हमारे लिए पूजनीय है।
जी।
लेकिन भूत प्रेत वो हैं जो कहते हैं हम सनातन को मिटा देंगे।
तो विपक्ष भूत प्रेत है, विपक्ष क्यों क्यों क्यों?
जो हाँ भूत प्रेत है, हाँ वो भूत प्रेत है। जो जो सनातन को मिटाने की बात करेगा उसको भूत प्रेत कहा जाएगा, क्योंकि वो सनातन को मिटाने का कार्य करने का जो भी संकल्प करेगा उसके लिए जो है आप देवतुल्य शब्दों का प्रयोग तो नहीं करेंगे ना।
सत्य जी जी सत्य जी आपका नहीं नहीं देव, दे, ओके,
जिस जो कहेगा कि एड्स है सनातन, उसको क्या आप देवता कहेंगे?
लाख इंकार करे भारत राम की धरती है।
नहीं, किसने इनकार किया?
नहीं मतलब विपक्ष बोले कि नहीं देखिए सेकुलर होना चाहिए, ये होना चाहिए, भारत राम की धरती है।
नहीं,
और मैं तो कहता हूं अगर राम है तो ये देश सेकुलर है, तब तक जब तक राम है और राम की मान्यता इस देश के अंदर।
अमिश अमिश देवगन जी, अमिश अमिश
पॉइंट एक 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 पॉइंट है, क्या आपको लगता नहीं है कि बैठे बिठाए सेल्फ गोल इसको करना कहते हैं? हो सकता है कि कुछ विपक्ष के दल, जो मेरी जानकारी है, उसमें शिवसेना उद्धव ठाकरे है, जनता दल यूनाइटेड हो सकता है, वो इस कार्यक्रम से दूरी ना बनाए, लेकिन विपक्ष के कई दलों ने एक मौका दे दिया है।
अमिश देवगन जी, मैं शुरुआत वहां करूंगा जो आपने कहा राम सबके हैं। विपक्ष ने कब भारत के प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री राजीव गांधी के प्रयासों से वहां का ताला खुला था।
झूठ है, झूठ है,
नहीं, ये झूठ नहीं है, ये झूठ नहीं है, ये
ये, ये
झूठ है ये, इसका
झूठ नहीं है, ये
आपके बीच में वो नहीं बोले, ये
प्रमाण दूंगा।
झूठ नहीं है, ये
ओके,
हाँ मैं प्रमाण दूंगा।
ये ये झूठ नहीं है।
मैं आप, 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 आप प्रमाण दीजिएगा, पहले इनके पास एक मिनट है।
बड़का झूठा पार्टी से मैं यही उम्मीद करता था।
नहीं, जनता दल मुस्लिम से मैं यही उम्मीद करूंगा।
नहीं नहीं, बड़का झट्टा पार्टी से मैं यही उम्मीद करता हूं।
मुस्लिमवादी जनता दल, इस्लाम रोजा पढ़ने वाले, जो टोपी लगा
बीच में नहीं, बीच में नहीं, प्रेम शुक्ला, प्रेम शुक्ला, अनफेयर,
अब मैं अब मैं क्या है
के घुसने वाले।
एक सेकेंड, उनके पास एक मिनट, एक आप, आपकी बात।
ना, अब मैं एक क्या दिक्कत है बताऊं अमिश जी, जब आधी आधी अधूरी हनुमान चालीसा पढ़ने का प्रमाण यही होता है।
नहीं, पूरी राम हनुमान चालीसा सुना देता हूँ अभी।
उसका नहीं नहीं सुनिए, उसमें पहला ही दोहे में है, बल बुद्धि विद्या देहि मोहि हरहु कलेश विकार, न इनका कलेश दूर हुआ ना विकार दूर हुआ, ये भूत पिशाच के चक्कर में पड़ गए। प्रभु श्री राम वो महान अवतार हैं, कहते रावण से जाकर ज्ञान लो। मैं मानता हूं इस बात को कि राम को राजनीति में के पेंच में, उसकी डिबिया में, उसकी ब्रांडिंग करने का काम बड़के झुट्टे पार्टी ने किया इस देश में। और ये प्राण प्रतिष्ठा बहुत स्वागत है, भव्य स्वागत है। भगवान का प्राण प्रतिष्ठा ये करने का दावा पेश कर रहे हैं, मैं तो इसी बात पे बहुत ये हूं, आश्चर्यचकित हूं। अरे हमारे को जिसने प्राण दिया, हमें, हम जिसके सृष्टि से चलते, जिसके ऊर्जा से चलते, उसकी प्राण प्रतिष्ठा करने का ये जो अहंकारवश निमंत्रण है चंपत राय का, उससे लेकर किसी पार्टी को यदि थोड़ी और सुविधा है उसको ये नहीं कह सकते कि ये राम का बुलावा है तो राम का विरोध है।
जी जी जी।
राम का विरोध इस धरती पे नहीं है। इस धरती पर राम पर खून बहाने वालों का, नफरत फैलाने वालों का, आग लगाने वालों का विरोध है। बचपन में भी तो सुने होंगे, देखो ये दीवानों ऐसा काम न करो, राम का नाम बदनाम न करो। क्या आप, आप समझिए, इतनी सी बात जिस पार्टी के प्रवक्ता और जिसको नेता को समझ में नहीं आई तो ये झुनझुना बजाते रहे, राम की राजनीति करते रहे।
जी जी जी।
मेरा प्रश्न ये है कि भारत राम के प्रति हमेशा, इसको बोलना अच्छा नहीं लगता, राममय देश है, कृष्णमय देश है, सनातनमय देश है, बुद्धमय देश है, नानकमय देश है, कबीरमय देश है, मीरामय देश है।
जी जी सत्य जी, बिल्कुल आपने सही कहा, राममय देश है, कृष्णमय देश है, लेकिन सोचिए सोचिए, अभी अभी बहुत अच्छी, बहुत सुंदर बात करी अभी सत्य जी ने, बड़ी सुंदर बात करी और मैं अभिभूत हूं इस बात को सुनकर।
ये तो लड़ाई करा रहे, नफरत फैला रहे।
करोड़ों दर्शक भी होंगे कि प्रभु राम जो सबको प्राण देते हैं उनकी प्राण प्रतिष्ठा कैसे कोई कर सकता है, लेकिन उनसी प्रभु राम को कोर्ट में खड़ा होना पड़ा, पचास साल तक इंतजार करना पड़ा, साढ़े पांच सौ साल की तपस्या करनी पड़ी, साढ़े पांच सौ साल प्रभु राम को उनका महल नहीं मिला, जो महल प्रभु राम का हक था। भगवान राम तिरपाल में थे और इस देश की कई सरकारें आती आती गई और जाती गई। यही हुआ, तिरपाल में थे प्रभु राम, लेकिन उस तिरपाल से निकल के साढ़े पांच सौ साल बाद राजा राम अपने घर आ रहे हैं, इसलिए ये दिव्य और भव्य है।
हर घर प्रभु राम थे, हर हृदय प्रभु राम थे।
और आपने सही कहा कि जो सबको प्राण प्रतिष्ठा देते हैं उनकी प्राण प्रतिष्ठा कौन कर सकता है, लेकिन उनको प्राण और प्रतिष्ठा का ये हक भी कोर्ट के ऑर्डर के बाद मिला है, वो भी हिंदुस्तान के अंदर। सोचिए सोचिए कितनी बड़ी बात है।
मैं मैं इतना कहना चाह रहा हूँ, मुझे आज सत्यजीत भाई की एक बात बहुत अच्छा लगा।
स्वामी दीपांकर
उन्होंने कहा कि राम तो सबके हृदय में है, राम से कोई नफरत कैसे कर सकता है। मगर हाँ, नहीं मैं समझ सकता हूँ, इसीलिए मैं कह रहा हूँ।
अभी बोलते बोलते इमोशनल भी हो गए वो। जी
मगर मैं एक बात आप सभी से कहना चाहता हूँ, आप सब युवा यहाँ पर बैठे हैं, अपने अपने आप मोबाइल भी रखते होंगे सब लोग, एक बार चेक कर कर बताइए कि कौन से देश का आराध्य अदालत में कभी गया है।
जी।
गूगल पर सर्च कीजिए, क्या यही चीज आप कभी वेटिकन के बारे में या मक्का के बारे में कल्पना कर सकते हैं? मगर ये भारत में संभव है। और इस भारत के सनातन हिंदू समाज ने धैर्य से प्रतीक्षा किया, एक पत्ता तक नहीं उड़ा उस राम के प्रति जिसने राम ने चौदह वर्ष जो जिया जीवन सो जिया था कि छोड़ दी सब ख्वाहिशें निष्काम होने के लिए। राम ने खोया बहुत कुछ राम होने के लिए। एक बार जब किसी को कहते हैं ना कि राम, तो संबोधन हो जाता है, और दो बार कहिए राम राम तो अभिवादन हो जाता है, तीन बार कहिए राम राम तो वेदना हो जाता है, अरे राम राम राम, और चार बार कहिए तो संकीर्तन हो जाता है, और जीवन पर्यंत कहिए तो मोक्ष हो जाता है। उस मोक्ष से सौ करोड़ लोगों को पांच सौ साल तक दूर रखा। आज हम प्राण प्रतिष्ठा पर प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं। क्या चंपत राय जी या इस देश में किसी एक सिंगल व्यक्ति की हैसियत है कि राम का निमंत्रण दे? जिसके पास आया वो सौभाग्यशाली है, था और रहेगा। आप जाएं, आप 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 जाएं, आप ना जाएं वो आपकी इच्छा, आप जाएं ना जाएं वो आपकी इच्छा, मगर राम के विषय में एक शब्द भी बोला जाए तो वो मर्यादित हो, अमर्यादित बिल्कुल ना हो।
बोल, बोल ये आपने सही बात बोली।
उसी उसी राम उसी राम को आचार्य दीपांकर रोज राजनीति में घसीटते हैं।
मैं आ, जी मर्यादित मर्यादित रखिएगा।
मैं कौन सी राजनीति कर रहा हूं यार, बताओ सही।
उसी आप सुनिए, आप सुनिए, सुनिए जरा, सुन बोलने दीजिए, बोलने नहीं नहीं पार्टी की बात नहीं, आपने मैं सुनिए, मैं हाँ मैं मैं बोल देता हूं, बता देता हूं किस पार्टी से, आप सुन लीजिए, आप सुन लीजिए।
मैं कौन सी पार्टी से हूं विवेक भाई? मैं कौन सी राजनीति कर रहा हूं? नहीं आप बताइए, आप रोज एक बताइए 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 बताइए।
मैं एक कम्युनिस्ट हूं, बिलीवर नहीं हूं, एथिस्ट हूं, खुल के बोलता हूं, लेकिन जो सही है, सच है और अच्छा दिखता है उसके उस उसको उसके सामने मैं झुक के प्रणाम भी करता हूं।
एथिस्ट का मतलब है ये नास्तिक है,
और मैं शंकराचार्य के बारे में ना ज्यादा जानता था और ना मेरा मेरा कोई इंटरेस्ट, मेरे मेरी फील्ड, लेकिन जब लेकिन जब लेकिन सुन लीजिए, नहीं नहीं सुन लीजिए, आप बोलने तो दीजिए ना सर।
तो फिर कहां काहे शंकराचार्य जी के बारे में बोल रहे हो जब आप नास्तिक हो? आपको शंकराचार्य जी से क्या मतलब?
हाँ, इसलिए इसलिए सुन लीजिए क्यों पत्रकार महोदय, पत्रकार महोदय, इस देश का कॉन्स्टिट्यूशन राइट टू फेथ को एक्नॉलेज करता है और हर पॉलिटिकल पार्टी का दायित्व है, इंक्लूडिंग the communist, कि राइट टू फेथ चाहे हिंदुओं का मुसलमानों का हो, उसको अश्योर करें।
जैसे आप नास्तिक हो वैसे शंकराचार्य जी को फॉलो कर रहे हो। हाँ बिल्कुल, यहां यहां हिंदुओं का ही राइट, यहां पर हिंदुओं की ही फेथ की बात है राम मंदिर।
अब आप सुनिए, लेकिन लेकिन नहीं नहीं, अब हिंदुओं के फेथ भी सुन लीजिए आप, हिंदुओं के फेथ भी सुन लीजिए।
जी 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 हाँ,
पॉलिटिसाइजेशन और राजनीतिकरण नहीं कि चले आ रहे हैं हर आदमी भगवा पहन करके कि हम और राम नाम का नाम लेकर के।
भगवा से क्या प्रॉब्लम है?
आप सुनिए,
भगवा से ही प्रॉब्लम हो गया इनको,
हर
सुन लीजिए,
देखिए फिर भगवा
आदमी भगवा पहन के, या किसने
सुन
प्रॉब्लम
भगवा डाला हुआ है भाई?
लीजिए।
हो गया इनको,
अब आप अब आप आप
हर आदमी यहाँ आपके
भगवा से इनको प्रॉब्लम
आप
पैनल में कितनों ने भगवा डाला
है,
बोलने तो दीजिए मुझे,
हुआ है?
हिंदू से प्रॉब्लम
एक ने डाला हुआ है।
बोलने दीजिए मेरे को।
और भगवा से प्रॉब्लम है।
नहीं नहीं, अभी आपने बड़ी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दी, हर आदमी भगवा पहन के।
नहीं, मैंने बिल्कुल कंट्रोवर्शियल बोलूंगा, मैं बोलूंगा।
यहाँ पे किसने भगवा डाला भाई? एक आदमी नहीं, नहीं यहाँ पर इतने लोग हैं, किसी ने, किसी कैमरामैन ने भगवा डाला हुआ है, मंच पे किसी ने भगवा डाला हुआ है?
भगवा का भगवा का भगवा का भगवा का राजनीतिकरण, भगवा का राजनीतिकरण और मिसयूज है इस देश में। भगवा का राजनीतिकरण हो रहा है, भगवा के नाम पे वोट मांगा जाता है, आप आप अपने डेवलपमेंट के नाम पे वोट मांगिए। प्रधानमंत्री का क्या काम है वहां पर? धर्मगुरुओं का काम था।
यार लोग
प्रधानमंत्री क्या करने पहुंच रहे हैं, किस हैसियत से पहुंच रहे हैं?
आपको बड़ा गुस्सा आ रहा है।
शंकराचार्य ने पूछा, और शंकराचार्य जी को मैं प्रणाम करता हूं कि एक ऐसा धर्मगुरु है जिसमें जिसमें सत्ता के खिलाफ, जिस वो, वो शंकराचार्य को एथिस्ट होने के बाद, नास्तिक होने के बाद मैं प्रणाम इस बात पे करता हूं कि एक धर्मगुरु है जिसमें वो शौर्य है कि वो सत्ता और सत्ता में जो ताकतें हैं उनके खिलाफ भी बोल सकता है।
वो भी भगवा पहनते हैं, शंकराचार्य भी भगवा पहनते हैं।
ठीक है, ओके ओके, प्रेम शुक्ला का जवाब जरूरी हो जाता है।
ये बोले ना आचार्य दीपांकर उस तरीके से तो मैं मानूंगा आपको भी धर्मगुरु।
देखिए ये
ए, ए, अरे नहीं, मार,
मैं एक एक एक
ये
आप ओके ओके, एक सेकंड, आचार्य दीपांकर को बोला गया,
बात कह दूं, अच्छा एक एक सेकंड बस कह दें। आध्यात्मिक धर्म, प्रणाम, सम्मान, भगवा, मैं यकीन मानो कह रहा हूं कि इसमें मात्र मैं हूं, इन्हें दिक्कत भगवा से ही है भाई साहब, इसमें सिर्फ मैं हूं। और हर उस व्यक्ति से कहना चाहता हूं जो सह सम्मान तालियों से अभिवादन स्वीकार करता है, आज आप स्वामी दीपांकर को टारगेट करिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर यह यकीन मानिए ना तो स्वामी दीपांकर दबेगा, ना रुकेगा, ना झुकेगा।
नहीं, नहीं, आप सत्ता के सामने दब चुके हैं, आप सत्ता को प्रणाम कर चुके हैं।
समझ रहे हैं आप? देखिए बोलने दीजिए, मैं बोल बोल
आपके बीच में वो नहीं बोले। Give him that respect, give him that respect, at least,
नहीं, नहीं, मैं रिस्पेक्ट दे रहा हूं, मैंने बता दिया
देखिए
at least give him 50
आपको।
उनको मौखिक
बोले बोल बोल
second sir.
मुझे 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 जो
अतिसार का रोग है भाई।
बोल बोलने ये अमीश भाई, ये गलत बात है,
दुख है आचार्य दीपांकर, आप सत्ता के सामने झुक गए, शंकराचार्य नहीं
अच्छा एक एक सेकंड,
ये गलत बात है,
झुके, आप झुके, यह फर्क
एक
ये गलत ये गलत बात।
है, यह फर्क है।
ठीक है, आप बोलिए, आप बोलिए,
मैं एक आपके मैं आपके जरिए एक प्रश्न विवेक भाई से पूछ रहा हूं, आपके जरिए। 2004 12 नवंबर आदि गुरु शंकराचार्य जयेंद्र सरस्वती को त्रिकाल संध्या करते हुए पुलिस ने अरेस्ट किया था। जयललिता की सरकार थी, केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, गठबंधन में ये लोग भी सब थे। इनके मुंह से एक शब्द निकला, फेविकोल जमा कर बैठ गए, भगवा भगवा भगवा, शंकराचार्य शंकराचार्य शंकराचार्य। मात्र और मात्र बोलने के लिए इन्हें सुविधा की राजनीति चाहिए।
आपको सुविधा की राजनीति चाहिए।
आज आज आज
आपके बीच में नहीं बोले वो।
उन्होंने उन्होंने सत्ता पे प्रश्न चिन्ह उठाया, आप उठाइए ना कभी, आप उठाइए ना सत्ता पे एक चिन्ह।
अमीश भाई, अगर ऐसा करना है तो यार हम लोग क्विट करते हैं, अगर ऐसा करना है नहीं।
नहीं नहीं, आपको क्विट करने की जरूरत नहीं है, वो तो चाहते ही आप क्विट कर जाएं, छोड़ के चले जाएं।
इजराइल से झगड़ा करने वाली आतंकवादी संगठन का ये लोग अपने यहां पर अपनी सरकार के अंडर कार्यक्रम कराते हैं, इन्हें शर्म नहीं है।
कार्यक्रम कराया केरल में
और ये एक भगवा सोचकर, एक भगवा सोचकर ये मुझसे कह रहे हैं सेना को खून ना देने की बात यह करें, ये प्रश्न चिन्ह भगवा पर लगा रहे हैं। चाइना का चश्मा लगाकर भारत में यह देखें, प्रश्न चिन्ह भगवा पर है। इनको जो मन चाहे यह करें, प्रश्न चिन्ह भगवा पर। भगवा आतंकवाद, सनातन का उन्मूलन कर देंगे, सनातन एड्स है, यह कहिए। मैं दावे से कहता हूं, अगर बोर्नवीटा भी पी ले इनके पांव कांपेंगे, बोल नहीं पाएंगे। यही बात बोलकर दिखाएं दूसरे मजहब के बारे में।
जी।
मैं डंके की चोट पे, मैं डॉक्टर भी बुला ले तो भी नहीं उठकर बोल पाएंगे।
जो देश के खिलाफ होगा बोला जाएगा, इस्लामिक टेररिज्म होगा, इस्लामिक टेररिज्म होगा, हम उसके खिलाफ बोलेंगे।
नहीं, देश के खिलाफ क्या काम हो रहा है? ram mandir देश के खिलाफ हो रहा है क्या?
कोई मौलाना देश के खिलाफ बोलेगा, हम उसके खिलाफ ही बोलेंगे।
मैं मैं संजीव झा आप हाथ खड़ा कर रहे हैं, प्रेम शुक्ला हाथ खड़ा कर रहे हैं, लेकिन पब्लिक में से कोई पूछना चाहता है, कोई कहना चाहता है तो हाथ खड़ा करे अपना। क्या
मेरा सवाल कम्युनिस्ट पार्टी के प्रवक्ता से ही है कि आपने अभी ऐसा बोला कि जो राम जी हैं वो ना भाजपा या आरएसएस के नहीं
आज यही हॉट फेवरेट हो गए।
जी।
जबकि निष्पक्ष हैं, तो क्या विपक्षी पार्टियों को वहाँ जाने में हर्ज है?
जी। जी।
जब वो निष्पक्ष हैं तो आपको भी तो वहाँ जाना।
जी, हम भाजपा के कार्यक्रम में नहीं जा रहे हैं, हमने राम के कार्यक्रम का बाइकॉट नहीं किया, हमने भाजपा के कार्यक्रम का बाइकॉट किया है।
अरे कार्यक्रम तो राम का है। ओके ओके, संजीव संजीव झा संजीव झा भी बोलते हैं। संजीव झा, ये क्यों बीजेपी और आरएसएस का कार्यक्रम लग रहा है?
देख
कार्यक्रम तो राम का है। कहते हैं ना, राम काज करीबे को आतुर।
देखिए मैंने हालाँकि हमने इस बात को पहले ही कह दिया था, बात भगवा की आई। देखिए भगवा त्याग का प्रतीक है, भगवा धर्म के अनुसरण करने का प्रतीक है और भगवा केवल हिंदू धर्म में नहीं, बौद्ध में लोग भगवा पहनते हैं, तो भगवा त्याग का प्रतीक है। लेकिन चिंता तब होती है जब ऐसे लोग भगवा पहन के आ जाते हैं, तब मुझे लगता है कि कहीं हमारा वो भग, जो भारतीय जनता पार्टी के लोग जो भ्रष्ट हैं, जो लुटेरे हैं, ऐसे लोग अगर
ऐसे लोग मतलब? नहीं, ऐसे लोग मतलब क्या है? अच्छा भ्रष्टाचार पे ये बात करेंगे
अरे
अगर
जो जेल में है।
ए,
अगर मैं बीच में नहीं
ओ हो हो
प्रेम प्रेम जी प्रेम जी प्रेम
बोला ना, मैं
हो हो।
जी प्रेम जी, मैं आपको मौका
बीच में नहीं बोला ना, मैं बीच में नहीं
नहीं, आपने
दूँगा।
बोला,
मेरी तरफ़ इशारा करा,
आप आप लंबे टाइम से
मैं बीच में नहीं बोला, मैं
कहा इसलिए मैंने आपको कहा।
नहीं बोले हो, मैं आपको मौका दूँगा।
बीच में नहीं बोला, मैं बीच में नहीं बोला, तब मुझे लगता है तो इन ऐसे लोगों से हमें अपने भगवा को बचाना चाहिए।
ओके, और संजीव झा बीच में नहीं बोले। जी जी।
अगर भगवा दीपांकर जी पहनते हैं, उनका बिल्कुल सम्मान है। तो जब भगवा की बात आती है, यही होती है कि उस भगवा का जो त्याग का प्रतीक है उसको ऐसे लोग ना पहने, उसके आरोप में ऐसे लोग ना छुपे जिनका की इतिहास ठीक नहीं है, जिनका की संस्कार ठीक नहीं है। एक बात। दूसरी बात, मुझे कई बार ऐसा लगता है जब भारतीय जनता पार्टी लोग जय श्री राम कहते हैं तो मुझे लगता है इनके उस जय श्री राम के उच्चारण में सब कुछ है, लेकिन हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम नहीं है। अगर भगवान श्री राम की बात करते हो तो उनकी करुणा ले आओ, अगर भगवान श्री राम की तुम बात करते हो,
तो आप आम आदमी पार्टी क्या उद्घोष करती है?
नहीं, इनके उच्चारण में जो अहंकार दिखता है, इनके उच्चारण में जो भाव दिखता है, वो हमारे भगवान श्री राम के वो भाव नहीं थे।
जय श्री राम बोलने में।
तो मेरा ये कहना है केवल बस इतना, देखिए भगवान श्री राम, मैंने पहले ही कहा जब राम राज्य की बात थी तो इनको ये, ये जानना चाहिए कि हमारे देश में कितने बेरोजगार हैं, उनके लिए रोजगार की व्यवस्था कैसे होगी। इनको ये, इनका, इनकी ये जिम्मेदारी थी कि आज महंगाई के कारण जिन लोगों के घर में चूल्हे नहीं जल रहे हैं उनका चूल्हा कैसे जलेगा।
जी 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 जी। जी, प्रेम प्रेम, जी।
ये एक सत्ता में बैठे लोगों का काम है, धर्म क्रांति का इनका काम नहीं है।
प्रेम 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 शुक्ला। प्रेम शुक्ला, जवाब।
देखिए, महँगाई और बेरोजगारी इस पर तो रोज बहस करते हैं और महँगाई हमने घटाई है, जिनकी आराधना आजकल केजरीवाल की पार्टी कर रही थी, दस फ़ीसदी जो है मुद्रास्फीति की दर उस जमाने में थी और जिनको कल तक भ्रष्टाचारी कहते थे, आजकल उनके चरणों में बिछे पड़े हैं ये एकदम से। और भ्रष्टाचार पे ये बात करेंगे, जिनका एक मंत्री ये कहते थे किसी पे आरोप लगे त्यागपत्र दे दो, सत्येंद्र जैन जो है वो जेल में रहते हुए जेल मंत्री था और रेपिस्ट को थेरेपिस्ट बता रहे थे, ये इनकी दशा थी।
यही तो है। आप मुझे बोलने दीजिएगा,
संजय सिंह जेल में है और इनके मनीष सिसोदिया के बारे में सुप्रीम कोर्ट कहता है कि 338 करोड़ रुपयों के मनी ट्रेल का प्रमाण है, तो प्रमाणित भ्रष्ट है ये।
मुझे जवाब देने दीजिएगा।
कहते हैं राम काज करीबे को आतुर, लेकिन विपक्ष जो है वो राम काज करीबे को आतुर नहीं है, वो विपक्ष जो है वो ठुकरा रहा है न्योता, आज उसकी इस दौर में हम बात करेंगे।
भगवा पर बोल रहे कि भगवा नहीं पर, अरे भाई भगवा जो है, स्वामी अविमुक्त अविमुक्तेश्वरानंद की बात कर रहे हैं शंकराचार्य जी की। 2013 में जिन समाजवादी पार्टी के ये साथी हैं, उस समाजवादी पार्टी की सरकार ने स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद को 2013 में लाठियों से काशी की गलियों में पीटा और इनके मुंह से एक उफ की आवाज नहीं निकली।
जवाब जवाब संजीव झा, जवाब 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 संजीव
ऐसी इनकी स्थिति है।
देखिए
झा।
और ये जो है भारतीय जनता पार्टी तब भी विरोध के बावजूद, हमारा स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद तब भी विरोध करते थे, लेकिन स्वयं मैं उनके
तीन बातें इन्होंने कहा।
वो लगातार बीजेपी का विरोध करते हुए आए हैं।
चरणों में गया, उनका हाल, उनका स्वास्थ्य का हालचाल लेने गया और उनके साथ पूरी भारतीय जनता पार्टी खड़ी रही।
जी जी ठीक है, ठीक है, आप जवाब जवाब जवाब।
ये जो है मौका परस्त शक्तियां हैं।
देखिए
ओके,
तीन बातें हैं। पहली बात, चूंकि भ्रष्टाचार की बात ये कर रहे थे, ये बिल्कुल ठीक है कि हमारे दो मंत्री उन्होंने जेल भेजा। वो दो मंत्री कौन है जिन्होंने स्वास्थ्य में सबसे अच्छा काम किया, आज वो जेल में है। जिन्होंने शिक्षा में सबसे अच्छा काम किया वो जेल में है।
मुझे भी बोलने दीजिएगा।
और उसी सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस ने ये कहा कि तुम जो चार्जशीट लेकर आए हो दो मिनट ट्रायल कोर्ट में नहीं टिकेगा, तुम्हारे जितने भी आरोप हैं वो सारे आरोप, उन्होंने कहा चूंकि देखिए बेल देना, बेल देना ये डिपेंड करता है कि जो जांच एजेंसी है वो कहती है अभी अभी हम जांच कर रहे हैं, तो जब तक जांच, उन्होंने कहा कि छह महीने जांच कंक्लूड नहीं करोगे तो हम बेल मिल जाएंगे, ट्रायल कराओ ना।
पर बेल नहीं मिला अभी तक, पर बेल मिल जाती है कई केसेस में, संजय राउत को मिली।
मैं कहता हूं अगर औकात है इनकी, दो साल से ट्रायल नहीं शुरू कर पा रहे, ट्रायल शुरू करो। कहां देखा आपने कि दो दो साल तक केवल जांच चलती रह जाए, पांच सौ अधिकारी एक हजार सामने एक रुपया ना मिले।
ओके ओके जी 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 जवाब जवाब ठीक है, विषय विषयांतर हो रहा है, लेकिन फिर भी आप जवाब दे दीजिए, तीस सेकंड, तीस सेकंड, विषयांतर हो रहा है फिर भी तीस सेकंड जवाब, फिर भी तीस सेकंड जवाब, ठीक है, क्योंकि विषय आया इसमें तीस सेकंड जवाब।
तो तभी मैं कह रहा हूं कि ये भगवान राम के आदर्श समझने वाले नहीं है, केवल भगवान राम का उपयोग करने वाले लोग हैं।
फिर
नहीं, हम तो राम के भक्त हैं, उन्नीस सौ नवासी में थे, नब्बे में भी थे, और हमने गोलियां भी हमारे लोगों ने खाई, और और नवासी में भी हम भक्त थे, नब्बे में भी भक्त थे।
न, न, उससे पहले नहीं थे, उससे पहले नहीं थे, नवासी में हुए।
उस आंदोलन को हम लोगों ने चलाया। लेकिन इनकी तो नानी कहती थी कि जहां बाबरी का ढांचा ढहा वहां मंदिर बने तो मत जाना।
नानी कहती थी,
नानी कहती थी केजरीवाल की, नानी थी ना केजरीवाल की, केजरीवाल की नानी का अब हो गया बात खत्म, अब नानी की नहीं सुनेगी, नानी की
देखिए यही बड़ा, मैं इस पर साबित सुनो, मैं एक मिनट सुनो, मैं मैं, मैं एक मिनट एक मिनट एक
अच्छा अरविंद
कहानी खत्म।
एक मिनट एक मिनट, हमें संस्कार भारतीय जनता पार्टी से लेने की जरूरत नहीं है।
केजरीवाल जी का जो बयान था, ठीक है, अरविंद केजरीवाल जी का जो बयान था,
लीजिए, अब हम देंगे भी नहीं।
हम जिस संस्कार में जन्म लिए हैं, पहला श्लोक मेरे दादाजी ने सिखाया, वो सिखाया कि बालो हम जगदानंदा नमय बाला सरस्वती अपूर्ण पंचे वर्षे वर्ण्यम जगत्रियम।
भ्रष्टाचारियों व्यभिचारियों कौन संस्कार देगा?
आपसे संस्कार लेंगे, आप ठेका लिए संस्कार का।
अरे आपको संस्कार देगा कौन व्यभिचारी को, रेपिस्ट को कौन देगा संस्कार भाई?
तो मैं इस बात से देखिए बोलते वक्त आप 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 इस बात का ध्यान रखें, कभी शंकराचार्य को गाली दे देंगे, कभी हमारे संस्कार को गाली देंगे।
कौन दे रहा है गाली? अरे लाठी मारने वाला बता रहा हूं, लाठी मारने वालों के साथ हैं आप, शंकराचार्य को लाठी मारने वालों के साथ है।
ये बिल्कुल ये बिल्कुल ये बिल्कुल कोई सनातनी इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगा। आपने कहा कि जो जो अयोध्या नहीं आएगा भूत पिशाच होगा।
भूत पिशाच नहीं, मैंने नहीं कहा भूत पिशाच आता नहीं है, मैंने कहा।
भाई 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 पूरी के पूरी के शंकराचार्य ने कहा कि मैं नहीं आऊंगा।
फिर देखो,
अगर नहीं, क्या क्या वो भूत पिशाच है? मैं एक बात बता दूं आपको, ये यही लोग हैं।
अब अब आपका संकट यही है कि झूठ बोलो, झूठ बोलने वाली पार्टी, थूक कर चाटने वाली पार्टी।
अगर इसी सनातन धर्म के प्रवर्तक के कुछ सवाल कर उन पर सवाल खड़ा कर दिया।
आम आदमी पार्टी पॉलिटिकली एक करेक्ट काम कर रही है, इसका खुले रूप से विरोध नहीं कर रही है, एक समझदारी भी यही है।
क्या माफी मांगेंगे?
लेकिन इंडिया अलायंस जो कर्म कर रहा है, खास तौर पर कांग्रेस, सपा और डीएमके, उस सबका नुकसान हो रहा है पूरे गठबंधन को, पूरे कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक इसका नुकसान हो रहा है। देखिए, उत्तर में स्वामी प्रसाद मौर्य कहते हैं कि हिंदू धर्म एक धोखा है, दक्षिण में जाइए तो स्टालिन कहते हैं कि हिंदू धर्म एड्स है, कोरोना है। यहां फिर आप बिहार के अंदर आइए, चंद्रशेखर फिर कह देते हैं कि ram mandir, तेजस्वी यादव कह देते हैं कि ram mandir की जगह तो अस्पताल हो जाता, और फिर एक चंद्रशेखर है मंत्री, वो एक बयान दे देते हैं। अच्छा, उसके बाद मामला खत्म नहीं होता। कांग्रेस में तो खुद दो फाड़ हो गया है कि ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा में कांग्रेस के कई नेता कह रहे हैं कि ये तो हमारे लिए बहुत सौभाग्य का विषय हमें बुलाया गया है। तो कुल मिलाकर इसका नुकसान पूरे इंडिया अलायंस को हो रहा है। मैं सत्यप्रकाश जी, एक जी सत्यप्रकाश जी, आप मानिए ना मानिए, लेकिन 2024 के चुनाव पर इसका असर पड़ेगा ही पड़ेगा।
नहीं देखिए एक बात।
आप कुछ कर लीजिए, आप ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा में इंडिया गठबंधन के अधिकतर दल नहीं जा रहे हैं और उनके साथ सरकार उसकी उनके साथ चुनाव में आप चले जाएंगे, तो सोचिए क्या होगा फिर।
देखिए, आप इस बात को समझिए कि भारतीय जनता पार्टी ने जब राम की, के नाम पे इस देश में राजनीति शुरू करी थी तो उनकी कुछ सीटें बढ़ गई थी, लेकिन सरकार नहीं बन पाई थी।
जी।
आडवाणी जी का एक समय रथ यात्रा निकला, लगा ये प्रधानमंत्री हो जाएंगे हिंदुत्व के नाम पर। ऐसा नहीं हुआ। ये देश बहुत बड़ा विशाल है, विविध संस्कृतियों और सोच विचार वाला देश है।
मैं ये कह रहा हूँ, भगवा केवल वस्त्र नहीं, विचारधारा है, जो राम भक्तों का उतरेगा नहीं और देशद्रोही को चढ़ेगा नहीं। और आप लोग लगातार विरोध कर रहे हैं। मैं ये बता पूछना चाहता हूँ आप दोनों से, आप लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर बना उसका विरोध किए, आप जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ उसका विरोध किए, आपको दिक्कत भाजपा से है कि राम भक्त से है कि यहाँ के विकास से है? आप लगातार विकास की बात करेंगे और जब विकास हो रहा डेढ़ सौ वर्ष चलेगा सदन, जहाँ आप भविष्य में बैठेंगे, लेकिन स्थिति क्या है? बस रोना रोना है।
सर राम राज्य की बात हो राम की बात हो रही है, राम राज की बात नहीं हो रही है, सोशल जस्टिस की बात नहीं हो रही है, बिल्किस बानो जैसे जो केस है वो उन मुद्दों की जो बात है वो नहीं हो रही है उसको, और पॉवर्टी की बात नहीं हो रही है, और ऐसे बहुत से लोग हैं जिन पे यूएपीए लगाया गया, खाली खाली
बहुत बढ़िया,
सोशल सोशल जी
बहुत बढ़िया,
सोशल की बात नहीं।
सोशल जस्टिस बहुत अच्छा सवाल है ये, सोशल जस्टिस की बात भी होनी चाहिए।
वेरी गुड।
आपका सवाल क्या है, बोलिए।
सर मेरा सवाल ये है कि पहले जब कांग्रेस की सरकार थी, अभी आप लोगों को दिक्कत हो रहा है ram mandir बना है, उनके प्राण प्रतिष्ठा में जाने से इनकार कर रहे हैं, तो पहले जब कांग्रेस की सरकार थी तो फिर कांग्रेस नेताओं ने क्यों नहीं सोचा कि हमें भी ram mandir बनाना चाहिए, इसका इनिशिएटिव क्यों नहीं लिया?
इसका इनिशिएटिव क्यों नहीं लिया? जवाब जवाब।
मैं बहुत अच्छा प्रश्न आपने उठाया है। ये मामला अदालत के द्वारा तय हुआ। अदालत में मुकदमा आजादी के समय से है और अदालत ने जब पांच जजों की खंडपीठ ने तय किया कि वहां पर ये भूमि पर ये मंदिर बनना चाहिए, तो एक न्यास गठन की बात अदालत ने की है। इस देश की किसी पार्टी और किसी सरकार ने ram mandir के निर्माण का कोई फैसला नहीं लिया है। तो कोई भी पार्टी, हमारी भी पार्टी हमेशा मानती आई कि इस देश की अदालत जो फैसला करेगी उस भूमि के बारे में, उस भूमि पे वही निर्माण होगा। हम हमेशा उस भूमि पर की गई राजनीति के मुखालफत करते रहे, विरोध करते रहे, क्योंकि उससे खून बहुत बहा है। मेरी बहन ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। इस देश में राम पर अगर एक भी खून बहा, चाहे वो किसी ने बहाया, वो बहुत बड़ा मानवता की नजर में अपराध था और उसके लिए उसके लिए आज के प्रधानमंत्री को माफी मांगनी चाहिए, लेकिन नहीं मान रहे, नहीं मांग रहे।
तो अब मुलायम, स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव ने गोली चलवाई थी। स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव ने, एक सेकंड एक सेकंड, स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव ने गोली चलवाई थी,
अमीश जी
मैं
सरयू लाल हो गई थी तो
अमीश जी,
मानता हूं, मैं मानता हूं कि राम, राम के उस बारे में किसी पर कोई गोली चली, किसी की भी हत्या हुई, कोई दंगे में मारा गया इस देश में, वो इस देश का नागरिक था, चाहे वो दंगे में मारा गया चाहे गोली से मारा, उसके लिए माफी मांगनी चाहिए उन सरकारों को।
जी। ठीक ठीक, जी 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 जी। प्रेम शुक्ला प्रेम शुक्ला, मैं स्वामी दिवांकर आपके पास आ रहा हूं।
देखिए किस तरह से लोग झूठ बोलते। जस्टिस सुधीर अग्रवाल इलाहाबाद हाईकोर्ट में जिन्होंने राम जन्मभूमि मामले का जजमेंट दिया, उनका सात दिन पहले interview दैनिक जागरण में प्रकाशित हुआ। उन्होंने कहा कांग्रेस की सरकार मुझ पर लगातार दबाव बना रही थी कि जजमेंट न दें। 2012 में इलाहाबाद हाईकोर्ट का जजमेंट आ गया। 2012 से 17 पांच वर्षों तक जिन दस्तावेजों का अनुवाद होना था सुप्रीम कोर्ट में केस फाइलिंग के लिए, समाजवादी पार्टी की सरकार ने उस दस्तावेज का अनुवाद नहीं किया। इतना ही नहीं, जफरयाब जिलानी जो बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी का वकील था, उसको एडिशनल एडवोकेट जनरल उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव की सरकार ने बनाया। और 2019 में कांग्रेस के कपिल सिब्बल खड़े हुए और जैसे आज ये 2024 की चिंता कर रहे हैं, तब उन्होंने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया तो भाजपा को फायदा हो जाएगा, इसलिए चुनाव के बाद फैसला कीजिए। तो उन्होंने लगातार जो है लटकाने अटकाने भटकाने का जो प्रयास किया।
स्टिंग ऑपरेशन
और तो और इशरत के चच्चा वो तो यही कह रहे थे ना कि
नहीं नहीं
इशरत के चचा
इशरत के चच्चा नीतीश जी चच्चा बने थे इशरत जहां के आतंकवादी को उन्होंने कहा था कि मेरी बेटी मेरा चच्चा है।
नहीं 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 रुकिए, एक एक पॉइंट, एक पॉइंट। आप लोगों, आप लोगों ने वो स्टिंग
जी
इशरत का, इशरत
ऑपरेशन देखा है कि नहीं देखा है?
ठीक,
के चच्चा जो है, मेरी बात तो पूरी हो जाए।
भाजपा राम, आप लोगों ने वो स्टिंग ऑपरेशन देखा ही नहीं देखा है?
जी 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 जी।
वो आप स्वर्गीय हैं, उनका भी उसमें, उसमें बयान था कि ये ram mandir का फैसला नहीं होने दो, ये तो हमारा मुद्दा है, अगर ये बंद हो गया तो हम करेंगे क्या, हमारी दुकान क्या चलेगी। ये भारतीय जनता पार्टी का स्टिंग ऑपरेशन में आया स्टैंड था।
पर विडंबना देखिए, फैसला बीजेपी के राज में ही हुआ और बन भी गया मंदिर।
नहीं, वो ठीक है, वो अलग बात है कि पांच, पांच जजों की खंडपीठ ने फैसला दिया, मंदिर का निर्माण न्यास कर रही, राजनीति क्यों करे प्रधानमंत्री इस पे?
अच्छा, प्रधानमंत्री को नहीं जाना चाहिए, आपको क्या लगता है?
नहीं, नहीं।
मैं ये कह रहा हूं कि जिस समय देश के प्रधानमंत्री गर्भगृह में होंगे, शायद मुझे आज ही पता लगा कि वो 11 दिन का एक अनुष्ठान भी कर रहे हैं। मैंने कभी देखा नहीं अपने जीवन में कि कोई गंगा में खड़े होकर माला घुमाए। मैंने कभी नहीं देखा कि कोई राम को जाकर दंडवत प्रणाम करे। मैंने नहीं देखा कि कोई 11 दिन का अनुष्ठान करे और अपनी आत्मिक साधना को साधने के बाद राम के प्राण प्रतिष्ठा में सम्मिलित हो। और अगर कोई चीज बेहतर है, अच्छी है, उसमें कहने से मात्र इसलिए पीछे हट जाइए कि चार लोगों को बुरा लग जाएगा। सर बुरा लगता है लगे, मगर करोड़ों लोगों की आंखों में उस दिन आंसू होंगे, क्योंकि 30 साल से एक महिला वो है जिन्होंने बोला नहीं कि जिस दिन राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी मैं उस दिन जय श्री राम कहकर अपने मुख से एक शब्द बोलूंगी।
एक एक
आप जब आप बोल रहे हैं आप खुद भी भावुक हो रहे हैं।
स्वाभाविक बेसिक राम हम लोगों के लिए भाव का विषय है, क्योंकि मुझे मालूम है मेरे गुरु इस आंदोलन का हिस्सा रहे हैं, तो निसंदेह हम लोगों के लिए तो ये उत्सव का विषय है ही।
जी मुझे पता है, मुझे जानकारी है। ए, कांग्रेस के एक नेता हैं सैम पित्रोदा, वो कहते हैं लगता है कि भारत ram mandir पर रुक सा गया है, और कई लोग कह रहे हैं कि ये बैकवर्ड प्लानिंग है, मतलब ये पिछड़ापन है ये पूरा।
देखिए, अगर जो ऐसा है तो मैं समझता हूं कि पांचवी अर्थव्यवस्था आप इसी काल में बन रहे हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि पिछड़ गए तो जो चांद का अछूता कोना था वहां पर पहला आप लोगों ने यान उतारा। अगर जो ये बैकवर्ड काल है और आप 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 सेकंड लार्जेस्ट मोबाइल मैन्युफैक्चर बन रहे हैं, अगर ये बैकवर्ड है तो फिर मुझे लगता है कि सैम पित्रोदा ही तय करें कि फर्स्ट होना क्या होता।
जी फर्स्ट होना क्या होता है। लेकिन एक देखिए भारत में तो
राजनीति और धर्म को अलग रखिए,
मैं ये कहना चाहता हूं विवेक भाई
विपक्ष का एक बड़ा वर्ग,
राजनीति
सुनिए,
एक सेकंड
और धर्म को अलग रखिए आप।
अमीश भाई एक एक मिनट, राम,
जी जी
राजनेता का काम धर्म उसका व्यक्तिगत सब्जेक्ट है, उसको सड़क पे ला करके अपने धार्मिकपन का प्रदर्शन करना यह ओछी राजनीति है।
मैं ये कह रहा हूं कि राजनीति राजनीति राजनीति,
आप कितने बड़े भक्त हैं, आपके और ईश्वर के बीच की बात है, उसका पब्लिक से क्या लेना देना।
हमास वालों के तलवे
मैं अमीश इन
प्रदर्शन करो,
चाट सकते हो आप बताओ, हमास
मैं इन पर उत्तर देना चाहता हूं,
ढोल पीटो,
हाँ ठीक है,
वालों के तलवे
बड़ा
गंगा में
जी जी जी
सटीक उत्तर
खड़े हो जाओ,
चाटते हो
एक एक सेकंड, ये
देना चाहता हूं।
कैमरा बुला लो, वीडियो ऑप्स, फोटो ऑप्स, ये होता है धर्म।
उत्तर देना चाह रहे हैं, एक सेकंड, एक अच्छा ठीक है, इतना गुस्सा क्यों हो रहा है आपको?
कोई बात कोई बात कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
ram mandir बनना तो बाबर वालों की छाती फटेगी।
प्यारा प्यारा लगता है आप लोग ऐसा बोलते हैं, कम से कम और कुछ नहीं, बच्चे हंस लिए, बहुत दिनों से हंसे भी नहीं थे।
नहीं नहीं, आप करिए, बनाइए जनता को उल्लू।
बीजेपी के कुछ नेताओं ने और खासतौर पर हिमंता बिस्वा शर्मा ने फोटो ट्वीट करी है, इंटरेस्टिंग है राहुल गांधी की, वो बाबर की मजार पर गए हैं 2005 में, वो तस्वीर है। बाबर की मजार पे जा सकते हैं लेकिन ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा में नहीं आ सकते। ये देश सवाल पूछेगा भाई राहुल जी से और कांग्रेस पार्टी से।
मैं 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 एक बात कहूं, मैं बहुत बड़ा इंतजार कर रहा था।
अच्छा, ये
इस देश में धर्म कभी निजी विषय नहीं हो सकता, ये सब लोग समझ लीजिए।
क्यों?
आप घर पर साधना करते हैं, परिवार पर असर पड़ता है, परिवार पर साधना करते हैं, शहर पर असर पड़ता है, शहर में साधना, मंदिर होते हैं बड़े बड़े, मंदिर में मंदिर में साधना करते हैं, मंदिर में साधना करते हैं तो शहर पर असर पड़ता है, मंदिर में साधना करते हैं तो शहर पर असर पड़ता है, और शहर में साधना होती है तो राष्ट्र पर असर पड़ता है।
आपने गौतम बुद्ध और महावीर दोनों को गलत प्रूव कर दिया। हर व्यक्ति जिसे बुद्धत्व प्राप्त है, आपने आज गलत साबित कर दिया अपनी ओछी राजनीति के चक्कर में। शाबाश, बहुत बढ़िया।
अच्छा एक सवाल मैं पूछ रहा हूं, आपकी साधना का इन पे क्यों नहीं असर हो रहा?
आप अगर चाहें, देखिए, मैं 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 इत,
अरे ये एक दिन आ
मतलब
मैं मैं
जाएंगे मेरे पार्टी ऑफिस, इनको मैं घसीट लाऊंगा।
इन पे क्यों नहीं असर हो रहा आपकी
मैं मैं
नहीं नहीं, मैं सिर्फ दस नहीं नहीं दस सेकंड और अच्छा बोलूंगा इनके बारे में।
साधना का? होना चाहिए ना। हाँ अच्छा,
ये बड़े, ये हमारे बड़े प्यारे संत हैं, बहुत अच्छे हृदय के हैं। मैं सही में इनका बड़ा सम्मान करता हूं। सालों पहले इनसे मिला था, तब ram mandir नहीं बना था, तब ये मेरे सामने भी रोए थे कि मेरे रामलला, सुन लीजिए, अरे पहले बोलने दीजिए, टेंट में है।
ram mandir बनने के बाद गुस्से में आ गए हैं।
और मैं तो खैर न्यूट्रल आदमी, लेकिन मुझे लगा कि एक आदमी वो इतना इमोशनल हो सकता है। और तो मैं नहीं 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 आप सुनिए, तो मैं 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 आचार्य दीपांकर को एक अच्छा सॉफ्ट हृदय का व्यक्ति मानता हूं, परंतु आज जब राजनीतिकरण हो रहा है तो राम के सच्चे भक्त को खड़ा होना चाहिए शंकराचार्य के साथ।
अरे एक नहीं ऐसे करोड़ों हैं।
यह मेरी नाराजगी है, यह मेरी नाराजगी है इनसे।
अच्छा ठीक है, ठीक है, आप अच्छा ठीक है, आपकी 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 नाराजगी तो है और मुझे लगता है कि मंदिर बनने जब तक पूरा संपूर्ण होगा तब तक रहेगी वो, लेकिन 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 देखिए यहां पर लोग नाराज हो रहे हैं।
मैं एक एक छोटी सी बात कह दूं कि जो राम का नहीं वो किसी ये वहाँ पहली बार बोला था, उसके बाद से ये बहुत प्रचलित हुआ, मगर दो शब्द कहना चाहता हूँ क्योंकि भाव है मन में। कह दें अगर आज्ञा हो तो।
जी जी जी।
मंदिर अब बनने लगा है, भगवा रंग चढ़ने लगा है, मंदिर जब बन जाएगा सोच नजारा क्या होगा। देश हमारा, हमारा देश हमारा, हमारा देश हमारा, सोच के देखो इससे प्यारा क्या होगा। मैं एक चीज कहना चाहता हूं, मेरी मुस्लिम बहन बैठी है, भाई बैठा है, हम लोग उस देश में रहते हैं जहां रसखान कहते हैं कि आज खेलूंगी होली रसिया कह बिस्मिल्लाह। हम लोग उस देश में हैं जहां हमारे सन्यासी कहते हैं कि छाप तिलक सब छीनो तो उससे नैना मिलाए के।
राजनीति के खिलाफ जब बात आती है तो राम कन कन में है, और जब किसी को राम पर राजनीति करे, करनी होती है तो वो कहते हैं राम बस मंदिर में है।
जी जी जी, राम, ओके, जवाब
हमारा कहना कन कन में है राम।
देखिए, हमारा हमारी आस्था तो राम नीति में है और हम राम के साथ हैं।
जवाब जवाब। क्या है रामनीति?
रामनीति यही है कि राम जी का भव्य दिव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है और जो है और और जो भारत जो है आदित्य तक पहुंच रहा है, आदित्य हमारा जो सूर्य तक जो है, सूर्य तक जो है आदित्य, अरे लो अस्सी करोड़ लोगों को भोजन भारत ही दे रहा है।
ये रामनीति है। बने दुनिया में भूख भूख भूखमरी पे भारत सौवें देश से नीचे खड़ा है और रामनीति है। नहीं नहीं, भूख में भारत ऐसा ही बोला, 80 करोड़ लोग, 80 करोड़ लोग कतार में खड़े हैं भोजन लेने के लिए, उनके पास अपना पैसा अपना रोजगार नहीं है
आपका जो प्री पाकिस्तान है उसकी तिगुनी आबादी को भारत जो है मुफ्त का खाद्यान्न दे रहा है। तो ये जो है सूरज तक भारत पहुंच रहा है, चंद्र तक
अरे ठीक है ठीक
राशन लेने के लिए,
भारत पहुंच रहा है और राम
एक एक करके, एक
लेकिन इनको लग
मंदिर भी बन रहा है।
एक एक।
रहा है राम नीति ये है।
जो बाबर की मजार पर खड़े हैं उनको बाबर का वंशज होने पर गर्व है। हम राम के मंदिर में खड़े हैं, हमको राम का वंशज होने पर गर्व है।
अरे भैया आप खुद ही बवाल हैं,
हाँ।
आप बाबर पर गर्व कीजिए ना। अभी आपने दिखाया बाबर की मजार पे कौन खड़ा है और राम मंदिर में कौन जाने
ये बवाल मचा मचा के वोट मांग रहे हैं, खूब बवाल
लेकिन लेकिन
के लिए जो है
मचाएंगे वोट मांगेंगे।
लेकिन लेकिन इंटरेस्टिंग ये है
आंदोलित है।
हाँ।
कि सोनिया जी पोप को चिट्ठी लिख सकती हैं लेकिन राम मंदिर में नहीं जा सकती। ये सवाल खड़े होंगे, पोप को चिट्ठी लिखी उन्होंने।
नहीं नहीं।
2016 में पोप को आ, आ, पोप के लेटर का जवाब दिया था सोनिया गांधी ने, लेकिन राम मंदिर के इनवाइट को ठुकरा दिया। ये सवाल कई खड़े होंगे और ये जब सवाल खड़े होंगे तो भारी पड़ेंगे। मैं और इसके अलावा आ, अगर हम पॉलिटिकली देखें तो पॉलिटिकली मैसेजिंग क्या है। लेकिन संजीव झा और प्रेम शुक्ला और सत्यप्रकाश जी, आपसे मेरा ये बहुत सीरियस सवाल है, नीतीश बाबू जाएंगे प्राण प्रतिष्ठा में?
नहीं, नीतीश बाबू हर रामनवमी पे भी जाते रहे हैं, वो नीतीश बाबू तय करेंगे उस बारे में।
देखिए, मैं यही कह रहा हूं कि कांग्रेस और लेफ्ट, यानी कांग्रेस के लेफ्ट के चक्कर में कांग्रेस ने एक बहुत बड़ी गलती कर दी है, जिसको इंडिया गठबंधन के पार्टनर्स भी दबे शब्दों में मान रहे हैं। प्रेम शुक्ला, लास्ट वर्ड, आप पॉलिटिकली कैश करना चाहते हैं, आरोप आप पर यही है।
निश्चित तौर पर हम तो देखिए, हमारे लिए राम राजनीति के विषय में राम के साथ हम नवासी में भी थे, नब्बे में भी थे, 2014 में भी थे, 19 में भी थे, भविष्य में भी रहेंगे। राम हमारे प्राण हैं, राम हमारे प्राण हैं, लेकिन बाबर जो है इनके सिर में बसे हुए, इनके सिर पर जो है कंधे पर चढ़े हुए हैं, ये बाबर से मुक्ति नहीं पा रहे हैं।
नवासी से पहले नहीं थे, नवासी से पहले नहीं थे।
ये कहां गए बाबर की
हाँ है ना।
नहीं नहीं,
मजार पर?
अरे तभी तो फिर नानी
राहुल गांधी गए।
मशहूर तो यही है कि
नानी की सलाह कौन दे रहा था?
ये
ठेकेदार ये बन गए। अब इस देश में धर्म के ठेका शंकराचार्य नहीं रहे, सनातन।
नानी की सलाह कौन दे रहा था? किसकी नानी सलाह दे रही थी?
चलिए आप।